Children, it is very necessary to keep our digestive system healthy because healthy digestive system is the first sign of having a good health. बहुत सी बीमारी की शुरुआत पेट में गड़बड़ की वजह से ही होती है, इसलिए कुछ स्टेप्स को फॉलो करके हम अपने डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी रख सकते हैं। जैसे कि च्यू योर फूड प्रॉपरली, खाना हमेशा अच्छे से चबाकर ही खाना चाहिए, इससे उस खाने को डाइजेस्ट करने में आसानी होती है। Eat slowly and on time, हमेशा धीरे धीरे खाना चाहिए और टाइम ले करके खाना चाहिए और प्रॉपर टाइम पर ही खाना खाना चाहिए, ठीक है। डू नॉट ओवर ईट, हमें कभी भी बहुत ज़्यादा खाना ओवर ईटिंग नहीं करनी चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि our stomach can hold little food and water at a time. अगर हम बहुत ज़्यादा ओवर ईटिंग करेंगे तो उसे डाइजेस्ट करने में प्रॉब्लम होगी, ठीक है। अवॉइड जंक फूड, हमें जंक फूड भी अवॉइड करना चाहिए क्योंकि उसमें बहुत सारा ऑयल होता है, फैट्स होता है, जो कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए अच्छा नहीं होता है। ओवर ईटिंग करना, जंक फूड खाना, इन सब से पेट दर्द हो सकता है और दूसरी बीमारियां भी हो सकती है, ठीक है। हमेशा हाई फाइबर वाला खाना खाना चाहिए, मतलब जिसमें बहुत ज़्यादा रफेज हो। रफेज उन खानों में होता है वैसा खाना जिसे हम रॉ, कच्चा खा सकते हैं, जैसे salad, sprouts, fruits, vegetables etcetera. ऐसा खाना हमें ज़्यादा खाना चाहिए, ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को क्लीन रखने में हेल्प करता है। और साथ ही साथ हेल्दी खाना खाना चाहिए, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स, ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा खाना चाहिए, ठीक है। और हमें प्रॉपर एक्सरसाइज भी करनी चाहिए। इन सब बातों का अगर हम ध्यान रखेंगे तो we can keep our digestive system healthy. Okay children.